अब बात करेंगे स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लिए जो कार्ड्स निकल के आते हैं वो है five of coins, eight of cups और फोर ऑफ सोर्ड्स। सबसे पहली बात जो स्कॉर्पियंस को ध्यान में रखनी है कि इस सप्ताह नींद तंग करेगी, तो नींद के लिए क्या करना है, अपना वर्कआउट, वर्कआउट और हेल्थ की ओर ध्यान जो है वो बहुत ज़्यादा देना होगा, क्योंकि कहते हैं ना कि जब नींद डिस्टर्ब होती है तो दिन अपने आप डिस्टर्ब होना शुरू हो जाता है और सबसे पहले क्या अफेक्ट होती है, हेल्थ। तो दो चीज़ें कार्ड्स जो है वो नजर इस, इस टाइम इंडिकेट करते हैं आपके लिए कि नींद की ओर ध्यान दे के चलना है। और नींद आएगी कैसे, जब आप खुद को फिजिकली बहुत ज़्यादा एग्जर्ट कर लेंगे। मेंटली अगर एग्जॉस्ट होंगे तो नींद नहीं आएगी और ज़्यादा टेंशन जो है वो वहाँ दिमाग में रात के टाइम जो है वो आपको तंग करती रहेंगी। तो आपको करना क्या है कि अपना वर्कआउट की ओर ध्यान दीजिए, रेगुलर वॉक पे ज़रूर जाइए। कार्ड्स ये भी कहते हैं कि जितना फिजिकल वर्कआउट आप रहे करेंगे उतना ही आप मेंटली इजी महसूस करना शुरू करेंगे। जो इस सप्ताह थोड़ी सी तंगी नज़र आती है, यानी कि दिमाग में अशांति, जो मानसिक शांति है वो इस सप्ताह कहीं पे नज़र नहीं आ रही, तो इसलिए उसकी ओर आपको खुद ध्यान देना है। अपने आप को स्पिरिचुअलिटी की ओर थोड़ा सा डिनोट कीजिए, मेडिटेशन के ऊपर ध्यान दीजिए, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो आपको आने वाले समय में स्पेशली इस सप्ताह आपको थोड़ी सी मेंटल इजीनेस ला के देंगे। फैमिली की जो ख्वाहिशें हैं इस सप्ताह पूरा कर सकेंगे। कोई लग्जरी आइटम भी घर में खरीद सकते हैं, कोई वाहन अगर दिमाग में था तो उसकी खरीदारी भी इस सप्ताह हो सकती है। और वाहन अगर लेंगे तो आपके लिए शुभ अंक जो है वो पाँच, जिसका टोटल जो है वो या तो पाँच बनता हो या सात बनता हो, वो आपके लिए रहेगा बेहद शुभ। करियर के लिहाज से ग्रोथ नजर आती है, जो शायद ऑन पेपर ना हो पर पैट ऑन द बैक, जिसे कहते हैं ना तारीफ, तारीफ इस सप्ताह आपको जरूर मिल सकती है। फाइव ऑफ कॉइन्स कहता है कि घर में किसी की हेल्थ शायद तंग कर सकती है। अगर घर में खुद को या किसी को बीपी और डायबिटीज से रिलेटेड दिक्कतें हैं तो उनकी सेहत को थोड़ा सा और ध्यान उनकी तरफ देकर चलना होगा। उसके अलावा छात्रों को ओवर कॉन्फिडेंट होकर बिल्कुल भी नहीं चलना। ये सप्ताह मेहनत ओरिएंटेड है, आपको वर्क, हार्ड वर्क जो है वो करना ही पड़ेगा और उस हार्ड वर्क का रिजल्ट आएगा पर इच्छा से थोड़ा सा कम। तो उससे क्या होना है, निराश नहीं होना, अपने हार्ड वर्क को कंटिन्यू कीजिए क्योंकि ये आने वाले समय में ज़रूर हेल्प करेगा। इस सप्ताह आपका लकी नंबर रहेगा सेवन, लकी कलर रहेगा मरून और कोई भी इंपॉर्टेंट काम करना हो तो मंडे और फ्राइडे के दिन रहेंगे शुभ। अब बात करेंगे सैजिटेरियस यानी कि धनु राशि की। तो धनु राशि के लिए जो कार्ड्स निकल के आते हैं वो हैं six of wands, ace of wands और लवर्स। सबसे पहले खुशखबरी नजर आती है लवर से। एक्चुअली तो धनु राशि वालों के लिए बहुत ही खुशखबरी ओरिएंटेड सप्ताह नजर आता है, क्योंकि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स भी कहता है कि विदेश से रिलेटेड खुशखबरी या फिर ऑफिस की तरफ से विदेश जाने का मौका। तो कोई भी चीज हो जो विदेश से रिलेटेड है आपके लिए वो गुड न्यूज ही लेकर आएगी।
एस ऑफ वॉन्ड्स ये भी कहता है करियर ओरिएंटेड, अगर बहुत ज़्यादा आपकी अटेंशन जो है वो करियर में रही थी लेकिन आपको मनचाहे उसके रिजल्ट्स नहीं मिल रहे थे, तो इस सप्ताह वो रिजल्ट्स मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। प्रमोशन रिलेटेड न्यूज़ भी इस सप्ताह जो है वह आपको मिल सकती है। लवर्स की जो मैं बात कर रही थी, तो लवर्स के लिए गुड न्यूज़ इसलिए है क्योंकि उनके रिश्ते को मंजूरी मिल सकती है जो अब तक रुकी हुई थी। तो अगर आपकी फैमिली आपके रिश्ते को लेकर अग्री नहीं कर रही थी तो उससे रिलेटेड गुड न्यूज़ आपको इस सप्ताह मिल सकती है। बच्चे भी खुशियां लेकर आएंगे घर में, उनकी एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यानी कि उनके एकेडमिक फ्रंट से गुड न्यूज़ जो है आपको इस सप्ताह मिल सकती है। तो है ना ये स्माइलिंग स्माइलिंग वीक, तो आपको क्या करना है, सिर्फ एंजॉय करना है and go with the flow. इस सप्ताह आपका लकी नंबर रहेगा एट, लकी कलर रहेगा ब्राउन और कोई भी इंपॉर्टेंट काम करना हो तो थर्सडे और फ्राइडे के दिन रहेंगे शुभ।